एक तरफ जहां अब युक्रेन में नाटों के बड़े-बड़े हथियार पहुशना शुरू हो गए हैं वहीं दूसरी तरफ युक्रेन युद्ध को रुखवाने की कवायत भी चल रही है दरसल अब भूस के राश्पती व्लादिमीर पुतिन ने अमेरिका के आगे दो टूक कह दिया है कि अगर युक्रेन में युद्ध रुखता है तो वो उनकी शर्तों के हिसाब से और अगर उनकी शर्तों को नहीं माना गया तो युक्रेन में आगे भी रक्त पात जारी रहेग यही नहीं पुतिन का ये भी कहना है कि वो इन शर्तों के साथ युक्रेन के साथ किसी भी वक्त बादचीच शुरू कर सकते हैं दरसल रूस के राश्पती व्लादिमीर पुतिन ने अपने टॉप राजनाईकों के साथ विदेश मंत्राले में एक हाई लेवल मीटिंग की है जिसमें उन्होंने अधिकारियों के सामने शांती वारता का ये मसौदा रखा है पुतिन का कहना है कि हमें एक और वास्तविक शांती प्रस्ताव रख रहे हैं यदि युकरेन और पुतिमी देश इससे इंकार करते हैं जैसा उन्होंने पिछली बार किया तो ये उनकी जिम्मेदारी होगी रक्त पाच जारी रहने में ये उनकी राजनितिक और नैतिक जिम्मेदारी होगी दरसल पुतिन ने अपनी कुछ शर्ते रखी हैं पुतिन का कहना है कि युक्रेनी सेना को पूरी तरह से पूरे डोनेट्सक, लुहांसक, जापुरीजिया और खेरसान इलाके से निकलना होगा विशिश कर इन इलाकों की प्रशासनिक सीमाओं से बिल्कुल ठीक वैसे जब ये युक्रेन में शामिल हुए थे एक बार युक्रेन इसके लिए अपनी सेहमती का एलान कर दे और इन इलाकों से अपने सेनिकों को वापिस बुला ली इसके साथ साथ नेटों में शामिल होने की योजना पर दुबारा घोश्रा करे इसके तुरंद बाद हम युद्विराम कर देंगे और बाच्चित के लिए तयार हो जाएंगे इन शर्तों के लावा पुतिन ने ये भी कहा है कि रूस चाहता है कि युक्रेन एक गुट निर्पेक्ष और गैर पर माडू स्थिती अपनाए तब ही इस संगर्ष का शांती पुर्ण समाधान हो सकता है इसके साथ ही युक्रेन का गैर सैन्नी करण और नाजी करण से मुक्ती जरूरी है इन्ही मानकों पर व्यापक रूप से इस साल 2022 में इंस्तामबूल में सहमती बनी थी इसके अलावा पुतिन का कहना है कि हम युक्रेन के साथ जल से चल बातचीत की मेश पर आने के लिए तयार है हम इसमें जटिलताओं से भी अवगत है पुतिन का कहना है कि हम कले युक्रेन के साथ बाटचीत की मेश पर आने के लिए तयार हैं क्योंकि हम विशेश कानोनी परिस्थितियों से पूरी तरह वाकिफ हैं इसके बावजूद उनके सम्विधान के अनुसार भी वैद्य अधिकारी हैं जिनके साथ हम बाद चीत कर सकते हैं पुतिन का अपने इस बयान से कहने का मतलब ये है कि युक्रेणी राश्चुपती जेलन्सकी का कारेकाल खत्म हो चुका है और उन्होंने चुनाव रद्द कर दिये हैं वो अवैद तरीके से सतथा पर कबजा बनाये रखना चाहते हैं लेकिन हकीकत में सारी ताकत युक्रेणी सांसध में नहीं थे युक्रेणी सम्विधान सत्था पर कबजा करने की इस कोशिश का अवैद मानता है पुतिन का कहना है कि इसकी जड़ साल 2014 में हुए तक था पलट में नहीं थे उस वक्त सेन समू ने युक्रेन की सत्ता पर कबजा कर लिया था ये पूरी तरह से असमवैधानिक था और अब युक्रेन एक बार फिर से 2014 की स्थिती में पहुँच चुका है